हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target with Ajay sir class में। ठीक है, आज हम लोग इस वीडियो में U P N H M, U P N M, U P triple S C, N M, M P, N H M, N M खास करके, ठीक है, और स्टाफ नर्स का जो होगा उसका क्लास हुआ था जो पार्ट सिक्स, उसका हम लोग रिवीजन वीडियो इसमें देखेंगे। इस वीडियो में पच्चीस मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न होंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है। ठीक है, खास करके एमपी, एनएचएम और anm के लिए। ठीक है, आज हम लोग इस वीडियो में रिवीजन करेंगे। इस वीडियो में केवल क्वेश्चन और आंसर डिस्कस किया जाएगा। ठीक है, आप लोग लास्ट तक बने रहेंगे। आठ से नौ मिनट का वीडियो होगा, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि लास्ट तक बने रहेंगे। और जो लोग भी चैनल पे पहली बार जुड़े हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन डेली आपको मिल सके। तो चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आज का फर्स्ट क्वेश्चन होगा, शरीर में द्रव्य संतुलन यानी कि फ्लूइड बैलेंस करने की सबसे ज़्यादा भूमिका होती है। ऑप्शन होगा लीवर, बी होगा हृदय, सी होगा फुसफुस, डी हो जाएगा गुर्दे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट का ऑप्शन डी। ठीक है, गुर्दे में शरीर में द्रव्य संतुलन करने की सबसे ज़्यादा का ज़्यादा भूमिका रहती है गुर्दे की। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। और सेकंड नंबर प्रश्न होगा, दीर्घ बीमारी के होने के अवसर सबसे ज़्यादा होते हैं। तो राइट आंसर कर देंगे आप लोग। यदि आपको इसका आंसर आता है तो वीडियो को पॉज करेंगे और कमेंट बॉक्स में आंसर करके फिर वीडियो को शुरू करके लास्ट तक बने रहेंगे। और इस वीडियो में केवल क्वेश्चन और आंसर डिस्कस किया जाएगा। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, बूढ़े वयस्कों में दीर्घ बीमारी होने के अवसर सबसे ज़्यादा होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। और थर्ड नंबर प्रश्न होगा आज का, एडमिशन बेड यानी कि बिस्तर निम्न में से किस प्रकार के बेड की तरह बनाया जाता है? एडमिशन बेड निम्न निम्न में से किस प्रकार की बेड की तरह बनाया जाता है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ओपन बेड की तरह एडमिशन बेड बनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। और फोर्थ नंबर प्रश्न होगा आज का, जब शरीर का तापमान एक सौ पाँच फ़ारेनहाइट से एक सौ छह फ़ारेनहाइट तक बढ़ जाता है उस स्थिति को कहते हैं। तो यदि आपको आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर करेंगे। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, हाइपर पायरेक्सिया। ठीक है, जब शरीर का तापमान एक सौ पाँच से छः बढ़ जाता है उस स्थिति को हाइपरपायरेक्सिया कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और आज का फिफ्थ नंबर प्रश्न होगा, इनमें से कौन सा इसेंशियल कम्युनिकेशन में शामिल नहीं है? ऑप्शन होगा रिसीवर, बी होगा रिस्पॉन्स, बी होगा सी होगा सेंडर और डी हो जाएगा नॉइज। तो राइट आंसर करेंगे आप लोग। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे, यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। जितने भी आपके पास स्टडी से रिलेटेड ग्रुप है तो प्लीज़ आप लोग उसमें शेयर कर देंगे। और इसका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्थ का ऑप्शन डी नॉइज, जो कि इसेंशियल कम्युनिकेशन में शामिल नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और सिक्स्थ नंबर प्रश्न होगा आज का, जिस लैब परीक्षण यानी कि टेस्ट द्वारा हृदयघात का निदान निश्चित होता है यानी कि माइक्रोडियल इंफ्रेक्शन हृदयघात का निदान होता है। तो राइट आंसर करेंगे जिस लैब में परीक्षण यानी कि टेस्ट द्वारा माइक्रोडियल इन्फ्रेक्शन हृदयघात का निदान निश्चित होता है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, L D H C K M B बाइट्रोनिन, ठीक है, एल डी एच और सी के एम बी ट्रोपोनिन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और सिक्स्थ नंबर प्रश्न होगा आज का, ठीक है, खोपड़ी के अंदर दबाव यानी कि इंक्रा इंक्रानियल प्रेशर बढ़ने बढ़ने चिन्ह है। तो राइट आंसर करेंगे सेवन नंबर का और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, धीमी व सीमित नाड़ी गति, रक्तचाप का बढ़ना, अच्छा शरीर तापमान सामान्य से अधिक होना खोपड़ी के अंदर दबाव बढ़ने का चिन्ह है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और एट नंबर प्रश्न होगा, डिस्फेजिया होता है। काफ़ी आसान प्रश्न है। ऑप्शन होगा लिखने में कठिनाई, बी होगा फोकस या ध्यान करने में कठिनाई, सी होगा समझने में कठिनाई, डी होगा निगलने में कठिनाई। तो एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, निगलने में कठिनाई डिस्फेजिया होता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और आज का नाइन्थ नंबर प्रश्न होगा, निम्न में से हृदयघात यानी कि मायोकार्डियल इंफ्रेक्शन इंफ्रेशन की कौन सी जटिलता ज़्यादा होने की संभावना रहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कार्डियक डिसरिथमिया, जो कि हृदयघात की जटिलता ज़्यादा होने की संभावना रहती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और आज का टेंथ नंबर प्रश्न होगा, एक वयस्क शरीर में पानी की प्रतिशत होता है। तो बिल्कुल ही आसान प्रश्न है, यदि आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर करेंगे, ठीक है। और टेंथ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, साठ प्रतिशत एक वयस्क वयस्क शरीर में पानी की प्रतिशत। एनजी ट्यूब डालते समय मरीज को जिस स्थिति में रखा जाता है इसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, हाई फाउलर पोजीशन में। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और ट्वेल्व नंबर प्रश्न होगा, मुंह के कैंसर होने से पहले यानी कि प्रीकैंसरस वाली स्थिति कहलाती है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, अरिथोफ्लेक्स जो कि मुंह के कैंसर होने से पहले वाली स्थिति कहलाती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और थर्टी नंबर प्रश्न होगा, जब मरीज स्वयं की त्वचा डोनर एरिया से लेकर उसके घाव वाले स्थान तक पर प्रत्यारोपित करने को कहते हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऑटोग्राफ्टिंग। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और फोर्टी नंबर प्रश्न होगा आज का, अलोप्यूरो अलोप्यूरिनोल दवा किस बीमारी के निदान में उपयोग होती है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, गठिया बाय के। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। फिफ्टी नंबर प्रश्न होगा, सोराइसिस के मुख्य क्लिनिकल लक्षण है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, सूखी चमकदार पपड़ी जैसे लीजन त्वचा पर होना। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और सिक्सटी नंबर प्रश्न होगा आज का, हाइपोथायरो थायरोइडिज्म कौन से हार्मोन की मात्रा के सिलेक्शन के कारण होती है? तो राइट आंसर करेंगे आप लोग और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, थायरोक्सिन हार्मोन का कम होना। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और सेवेंटी नंबर प्रश्न होगा आज का, कुशिंगस सिंड्रोम का कारण है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, कार्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन का बढ़ना जो कि कुशिंगन सिंड्रोम का कारण है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और एटी नंबर प्रश्न होगा, कोलन कैंसर में जो सर्जरी की जाती है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोलेक्टामी, जो कि कोलन कैंसर में सर्जरी की जाती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और नाइनटी नंबर प्रश्न होगा, रक्त बढ़ाने के बाद कौन सा हेपेटाइटिस सामान्यतः होता है? तो राइट आंसर करेंगे आप लोग। यदि इसका आंसर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे, ठीक है। वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में आंसर कर लेंगे, उसके बाद से वीडियो को शुरू करके आप लोग लास्ट तक बने रहेंगे, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने रहने हैं आपके एग्जाम के लिए। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, हेपेटाइटिस सी, जो कि रक्तचाप बढ़ाने के बाद हेपेटाइटिस का सामान्यतः होता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और ट्वेंटी नंबर प्रश्न होगा, कालीलिथियासिस में मरीज जो डाइट के बारे में सलाह दी जाती है तो उसे क्या कहते हैं? और ट्वेंटी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, डाइट में फैट की मात्रा कम। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न होगा, माता को गर्भस्थ शिशु की हलचल सबसे पहले कब महसूस होती है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, बीस सप्ताह में माता को गर्भस्थ शिशु की हलचल सबसे पहले महसूस होती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न होगा, एम्ब्रिपोटिक अवस्था कहलाती है। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, कॉन्सेप्शन से बारह सप्ताह वाली अवस्था एम्ब्रिपोटिक अवस्था कहलाती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न होगा आज का, मीनोपोज का मुख्य कारण होता है। तो फटाफट कर देंगे आप लोग इसका राइट आंसर और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, एस्ट्रोजन की कमी, जो कि मीनोपोज का मुख्य कारण होता है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न होगा आज का, श्रेणी में बोन्स की संख्या होती है। ऑप्शन होगा तीन, बी होगा दो, सी होगा चार, डी होगा पाँच। तो राइट आंसर करेंगे आप लोग और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, दो। श्रोणी में बोन्स की संख्या दो होती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ और ट्वेंटी फाइव नंबर प्रश्न होगा और आज का लास्ट प्रश्न होगा, ठीक है, रिकेट्स बीमारी में किस प्रकार की पहलीवश होने होने के अवसर होते हैं? तो राइट आंसर करेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, कॉन्ट्रैक्टेड, जो कि रिकेट्स बीमारी में एक प्रकार के पहलीवश बीमारी होने के अवसर होते हैं। चलते हैं, ठीक है, और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे और दोस्तों में शेयर करेंगे। और यदि आपने अभी तक चैनल हमारे channel target with Ajay sir को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करेंगे और दोस्तों में वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। और आप लोग Telegram channel target with Ajay sir join करेंगे, वहाँ से आपको वीडियो को वीडियो का पी डी एफ मिल जाएगा। Thank you for watching.